विशाल वर्मा जी दिल्ली से रादे रादे महारा जी आपकी चड़ना में कोटी-कोटी प्रणाम महारा जी दो साल हुए भगवान जी और आप Śरी संतों की कृपा से भक्ती मार्ग में प्रवेश मिला भगवान के नाम की शरण मिली महराजी शुरू में ही सुन लिया था कि कृष्ण भक्ति और कृष्ण प्रेम में धीरे-धीरे सब कुछ छिन जाता है तब उतना सिरियसली नहीं लिया अब इधर सब कुछ धीरे-धीरे छिनता जा रहा है और कृष्ण प्रेम भी अभी प्राप्ती वैसी नहीं मिल पारी महराजी टृपा माग दशन की तुम्हारा था क्या जो छिन गया आमें बताई रिपोर्ट तो हम तब कर सकते हैं जब हमारी कोई वस्तु छिनी हो आपका था क्या आमें बतादी आपने क्या रचना की और आपका क्या पुरशार्थ था किसमें कि पांच बहुतिक सरीर में ये पंच बूतों से बनावा या आप में आप भगवान के अंश हैं क्या पुरशार्थ अगर वो ये काह खटा देते हैं उनकी मौश की बात है, वो एक से दिखाना चाहते हैं, उनकी वस्तु है ना, आपकी क्या हमें बता दो, आपका क्या है, आपका क्या है आप बताएं, पढ़े लिखे गए आप, भगवान ने बुद्धी दी है ना, बुद्धी कारण कर लें तो फुटपास में कागजबर टो को भगवान में समर्पित होना, भगवान अपने बच्चों की बाहरी लीलाओं का खेल खिलोनों का विनास नहीं करते हैं, भाव को समझे, अवश्य में भाउक तब्यम कृतम कर्म शुभा शुभम, अभी आप उस कोटी के सरनागत नहीं कि आपके शुव और अशुवों का विनास हो गया हो, समझे ना, आप खुद स्वईकार करते हैं, दो वर्से से बक्ती में, अब किस कोटी की भक्ती है, दो वर्से में जागरत हो गई हो, आप देखो, इसके पीछे क्या होता रहा जन्म जन्मांतरों में यो इसी जन्म में, आप देखो, तो जो बोया है पीछ चानी में बोया, इस वरस वही खाओगे, अब जो बो रहे हो, उसे तुमा के फसल काटोगे, अभी इस कोटी का तुम्हारा ज्ञान या भक्ती नहीं आई, जिसने जन्म जन्मांतरों के संस्कारों को भस्म कर दिया हो, और विशुद्ग्यान से प्रकासित हो गया हो, तो फिर ये प्रसने ही नहीं आएगा कि हमारा छीन लिया क्या ब्रह्म, अज्ञान, मो, पाप, भगवान क्या छीनते हैं, ये छीनते हैं, नहीं लड़का छीन लिया, तो ब्रह्म ही तो था तो कि वो तुम्हारा पुत्र है, भगवान ही तो आए थे तुम जान पाए क्या, तुम्हार है इश्वरे छीन लिया, तो अनंत ब्रमांडू का इस वह किस कि फोर सिद्धान्त से समझोगे तो भगवान पर कभी दोस नहीं लगा पाती है जब कुछ था ही नहीं मेरा खिंआ कि आ कर आंकार है हमारा अग्यान खिंआ हमारा भ्रहन चिंआ है बात्सत्यमाल लिजिए भगवान जैसा करपाल कोई नहीं अध्यात्म जैसा कोई मार्ग नहीं है परमानंद प्राप्ति के लिए अध्यात्म मार्ग है जब हम अध्यात्म मार्ग में चलते हैं तो इसमें गुप्त बात है कि अनंत जनमों के पापों को भगवान भस्म कर देते हैं पर जो उन जनमों से पाप कर्म का फल निकाल कर इस सरीर की रचना हुई ही है वो हमें बोगना पड़ेगा क्योंकि अब हमारी भक्ती चल रहे हैं सरीर बनने के पहले जो हमारे कर्म थे उनके अनुसार सरीर की पूरे जीवन का फल लिख दिया गया है इतने समय के बाद यह रोग होगा इतने समय के बाद हाँ तूटे गा इतने समय के बाद आग तू पुल चुक से हो भी जाएं तो भगवान उसे छमा कर देते हैं रातन प्रभु चित चूक किये की करत सुरत सहबार हिये की हर्दे से देखते मेरा भगते छमा कर देते हैं पर इस शरीर का जो भोग आया है इसको भोग ना पुड़ेगा बड़े शंत अम्दि हुराम कृष्ण करत हैं अध्याट दुवारा आवाज नहीं मा पुरु के कीरतन में फर्क नहीं पड़ना चाहिए आखिया मंजीरा जो के और जोर से की करने लगे नाचने लगे माँ परव चेतन्य देव रुक गये और उनका स्रीवास मेरा मन कुछ सुस्क सा ओ रहा है कोई घटना घटी क्या उनका परव क्या घटना कर सकती जहाँ आप मंगल मूर्ती नाम कीरतन हो रहाँ घटना क्या कर जक सकती तब किसी भाक्ति ने बताया कि स्रीवास का बेटा पधार गया है उनका बताया कि उन्हें प्रूब बताने क्या बात है आपका था आपने उसे अपनी सेवा में बेद दिया और जिस जीव को ये सवभागी मिले कि आप स्वहम किर्तन कर रहे हैं और वो पधार रहा है इसके लिए तो बड़े रिशी मुनी याचना करते हैं पर भी कोई सोक की बात है ये कोई दुखी की बात है लिए वो आनंदित है उत्रपधार गया वो आनंदित है कि उस जीव को जो सवभागी मिला बड़े बड़े रिशी मुनी ऐसी याचना करते हैं और वो था नहीं मेरा आपका थ आपने बुला लिया अब ये है भक्ती का रंग इसमें क्या छिन गया जो जितने शमय के लिए उतने समय तक रहेगा और चला जाएगा ये सरीर जितने समय तक के लिए पहले ही निर्धारित हो चुका है इसके बादे चला जाएगा भाया अगर विवेक से देखोगे तो लगेगा भगवान के साथ हमने क्या बुरा किया जो उन्होंने हमारा चीन लिया भगवान इस पस्ट कहे रहे हैं अवस्य में भोग तब्यम कृतम कर्म सुभा सुभम भोगना पड़ेगा तुम्हें जो तुम कर्म कर रहे हो एक उपाय है ऐसी शर्णागती प्राप्त करो क अहम भी समर्पित हो जाए तो सब भस हो जाएगा अभी उसमें प्रिवेसी नहीं हुआ है उस सर्णागती में तो प्रिवेसी नहीं हुआ जिसे सुद्ध परमार्त कहते हैं उसका ककारा भी नहीं आता है तो वो बात तो बनी नहीं तो इसलिए बात को अंदर से हटाओ कि भ भगवान की क्रपा मनो और भक्ती में आगे बढ़ो तब तुम जब उचाई पर पहुंचोगे फिर देखोगे कि पीछे की विबात को तो हर कदम में क्रपा दिखाई देगी आपको वो बचा लिया भगवान ने क्रपा की भगवान ने अगर हमारे अनकुल परिवार मिलता अ कुल संपत्ती मिलती तो भोगों में फस जाता कभी सानंद को प्राव कितने क्रपा लो भगवान आपने मुझे वो दिया ही नहीं जिसमें फसा जाता है मुझे दिया ही नहीं बड़े क्रपा लो आपकी जय ऐसे मनाते अभी राग है भोगों में परिवार में संसार में तो ह अनंत जन्मों का हिसाब इसी जन्म में होके खतम खेल अब हमें प्रवुक पास जाता है ये बात अगर आप देखोगे तो आप रो पड़ोगे कि जिन कर्मों को मैं लाखो जन्म भोगता फिर भी नहीं काट पाता उनको भगवान ने से चुट पुट थोड़ा बारा कस्ट द के लिखसर क्लें आया अगर आता तो हम कर देते हैं हमने आज तक कैसा नहीं देखा है जब कभी कही कोई हिर्दमें जलन हुई तो मेरे विचार की कमीहिं ए राचरन की कमीहिं मेरे भगवान की नहीं सच्ची कहता हम उनका इसा प्यार है उनका एसा दुला रहे हसाु है कि हम ब्रंदावन आने लाइक है सोचो जला जिस ब्रंदावन के लिए बड़े-बड़े महापुरुष जो रजसी शनकादिक याचत सो रजसी से चड़ाओं कि सूरी तेरे चर्णन की रजपाओं भला इस रज में हमाने लाइक स्री राधिका कृपाविन सबके मनन अगम म हनुमान जी को देख करके भीविशन जी के हरदय में भाग कि अब मुहिभाव हरोश हनुमंता बिनुवारी कृपा मिल आप संत समागम में बैठे हैं अओ भागे सुत दाराधन लक्षमी पापियू के घर होए संत समागम हरिकता तुलसी दुरलब भगवान ने छीना ने आ जो चिनने की बात करें वो विनाशी है वो अपने समय से नस्ठ हो जाएगा उसे कोई चिनता नहीं है बरफी रख देओ जो वुद बढ़ियां दिखाए देती दो चार दिन में ऐसी फंफूंदी दुरगंद हो यह क्योंकि इसका स्वरूपई यही है खाने क्या देखने ल खाया गया मल बन गया नहीं खाया गया सड़ गया यहां यह सिस्टम है परिवर तनसील विनास में यह सिस्टम है इसको दोस नहीं दिया यह सिस्टम है हर लोग का अलग-अलग सिस्टम है यह यहां का सिस्टम है वही तुम्हारे साथ जब हो रहा तुम्हें लग भगवान रहें तो यहां कुछ अविनासी हो तो मुझे बताओ कुछ अविनासी प्रभू ने अविनासी चीज तुम्हारी छेन ले हो तो हमें बताओ जब भगवान लिख दिये हैं पालो आप जाओ किसी पुस्तकाले में और कर दो जब आप एक इंग्जिस्टन दो टेबलेट और तो भगवार ने क्या चीना है भीया इसमें लेबिल लगी पहले पड़ो जहां तुम आयो इसका नाम मृत्ति लूग है इसमें दुख ही दुख है इसमें सब कुछ छूटने वाला है अब तुम पकड़ के बैठो कि हमारा ना छूटे तो आज तक कोई ऐसा नहीं रहा कि जिसक अंता सोई जानिये जाके राम नाम राधा नाम कृष्ण नाम स्याम नाम तो यह आपको प्रहू ने दिया है वो दाता है वो लेने वाले थोड़ी है भूल से सरकारी संपत्ति पर कब्जा कर लिए और जब सरकारी पारसदा के छुड़ाएं तब आप गाली दे उसरकार को देखो तुम्हारी भूल है माफी नामा तुम्हें लिखना चाहिए सरकारी जमिन पर कब्जा किये हो और इसके बाद जो छुड़ाने आ रहे तो आप गाली दे रहे हो तो गलती आपकी हो रही ना यह सब कुछ सरकारी है भगवाल का है सेवा के लिए मिली यह गाड़ी बं सब धोखा ही दोखा है अगर को अप्रमार देऊ कुछ भी हम इनासी हो ङतो हो भगवान भी आतार लेते हैं तो समय के साथ अंतरदयाल हो जाते है tut Tamba के साथ समय जितना लेके आयों उतना ही जब भगवान नहीं ज्यादा रुके समय के आगे प्रगट-वतार में तो हम तु नतिल बढ़े रहुरे जीव निसंक यहां जो होला है वही होगा तुम राधा राधा जपो धर्म से चलो जो साथ है उनको लेके चलो जो छूटते जाएं जैसरी राधे आगे बढ़ो यह महाँ प्रस्थान लीला है अगर यहां पकड़ के विटे के हमारा लड़का हमारी पत समझ लोगे न तो आनंदित हो जाओगे और नाटक वाजी से इसका हल होना नहीं है नाटक में नाटक क्या गंदी नाली के हाँ पानी से हाँ दोगे तो पवित्य थोड़ी हो जाएंगे माया के नाटक चल रहा है मैं और मोर तोरत है माया एक मात्र भगवान है दूसरा आप कुछ ऐसा दूसरा दिखा रहे है भजन करो माया का नाश होगा तो आप खुद समझ जाओगे कोई नहीं आप शत्य शुरूप भगवत शुरूप हैं आप कोई मनुष्य नहीं है आप कोई जीव जंतुर नहीं है आप भगवान के अंसरताद भगवत शुरूप हैं आ कोई था नहीं, कोई है नहीं, कोई रहेगा नहीं, एक ही था, एक ही है, एक ही रहेगा बात पकड़ लीजे, दूसरा तुमने जो माना है, तुम्हारा ब्रहा में इसलिए तुम्हें रोना पड़ेगा, बैवीत होना पड़ेगा, दुखी होना पड़ेगा, यही तो हो रहा है झाल